बाबो कुछ और भी चाहिए इसके साथ सौस अगर है आज मैं शेयर कर ली हूँ आपसे अपनी बॉर्निंग रूटीन पहले स्टार्ट करते हैं हाई फ्रेंड्स विल्कम बैक टू दे न्यू व्लोग मोना कहती है तो कैसे आप सब होब कि आप सब ठीक हैं खुश है अपनी ल चुलिया और वह रेडी हो रहा है और साथ के साथ पराठे भी खा लेगा ज्यादा तर बच्चों को इसी टाइप के नाश्टे पसंद होते हैं आलू का पराठा गोबी का पराठा या फिर कुछ अलग सी चीज हो कोई चाहिलीज डीश हो तो वह अपना लेवे के निकल गया उसके बाद मैं आ गई अपना गरम पानी का ग्लास लेकर के ड्रॉइंग डूम में मैं यहां बैठती हूँ थोड़ा सा बाहर का उजाला मिलता है आखों को सुकून देता है और मैंने हलकी सी शौल डाल रखी है क्योंकि हलके हलकी ठंड तो शुरू हो ही गई है और थोड़ मुद्राइं करती हूँ वो सारी चीज़े मैं यहां पर बैठ करके कर रही हूँ फिलहाल तो मैं भी खपालबाती कर रही हूँ इसलिए मैं इस तरह से बैठी हुई हूई हूँ और अभी तक मैंने बैडशिट ठीक नहीं की है बस हलका सा फोल्ड हो गया है ब्लैंकेट वग अभी मैंने कुछ भी क्लीन नहीं किया अभी मैं फिलहाल अपना योग कर रही हूँ जो कि मैं डेली करती हूँ इस ते क्या रहता है आपका मन चित सब कुछ शांत रहता है और काम भी करना रहता है दिन भर तो उसके लिए आप पूरी तरह से एनरजी से भर जाते हो कि अप पी लेते हैं पानी मगर वो मैं जरूर अपने टाइम पर उसको मैं हमेशा ही मिस करती हूँ तो मैं यहाँ पे अपना ये करती रहूंगी और स्लोली स्लोली गुनोना पानी को भूट भूट करके पीती रहूंगी थोड़ी बहुत फेशिल एकसराइज कर ले तो आपके सकिन मगर अच्छी रहती है, ग्लो करती है, एजिंग के साइंस भी जल्दी नहीं दिखते हैं, क्योंकि उबर तो हो ही नहीं है, तो ये सारी चीज़ें भी मैं कर लेती हूं साथ के साथ, और नेक की एक्सराइज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो नेक की एक्सराइज करना तो मुझे बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो फोन के साथ बहुत काम रहता है, इसलिए ये जरूर इसके उपर असर पटता है गरदन के उपर, तो नेक वाली मैं ज़रूर कर लेती हूं, मैं थोड़ी बहुत करती हूं, ज़्यादा नहीं करती हूं, मगर रूटीन में उसको रखती हूं, कि मैं कुछ ने कुछ थोड़ा हो तो करूं, नेक्स्ट बारी आती है आपके गार्डिनिंग की, तो गार्डिनिंग की यह है कि एक-दो दिन में पानी तो डालना ही होता है, तो दो दिन का गैब दे करके पानी मैं डाल देती हूं, और यह आपके लिए बेस्ट थेरेपी होती है, आँखों के लिए और आपके मन के लिए, यह क्योंकि आप जब अपने पौधे लगाए हुए देखते हैं अपनी आखों से तो आपको काफी सुकोनी देता है, तो मैं इन पौधों में पानी डालती हूं और उसके इनके पत्तियों के साथ भी, इनको मतलब एक तरह से नहला देती हूं, मौर्निंग जो है, इते मिलनों का मौर्निंग बात हो जाता है, अच्छे से यह लोग नहा देते हैं और खिले-खिले से देखते हैं, तो मैं इनको नहला भी देती हूं और इसमें पानी भी डालती जाती हूं, क्योंकि केवल पौधे लगा देने से हमारी जिम्यदारी खतम नहीं हो जाती है, उनकी काट-छाट और सुखे पत्तों को निकालना केड़े लग रहे हैं कि नहीं यह सब देखना बहुत जरूरी होता है, एक टिप देती हूं, अगर आपके प्लांट्स में केड़े लग रहे हैं तो आप थोड़ा सा ना उसमें लसन दो-तिन कूट करके और जब चिलके निकालते हैं लसन के वो इकठा करके पानी में बिगो करके राद भर के लिए रग दें एक मग पानी में और उसका छड़का अगर पौधों पे कर दें तो कीड़े लगने बंद हो जाएंगे वह तब कीड़े हट जाएंगे और लगेंगे भी नहीं और मैं आपको बताओ ना मुझे इतना प्यार है इन पौधों से कि मैं चाहती भी नहीं हूं जल्दी ज्यादा काट चाट करना अगर मम्मी बोलती ह कि काट दा चाट दा तो मुझे पसंद नहीं आता है मैं नहीं चाहती हूं क्यों करूं मैं क्यों काट चाट करूं इतनी गरम पानी मैं पेती हूं बिना ब्रश की क्योंकि वही सबसे इंपोर्टेंट होता है और अब मैं आ चोकी हूं ब्रश करने के लिए और ब्रश करने के हाथ के साथ मेरा जो फेशल का पता फेश का जो भी थोड़ा बहुत रूटीन रह गया है लाइक मॉस्ट्राइजर लगाना तो वह भी मैं इसके साथ ही कर लूँगी थोड़ा सा फेश वाश लेके फेश भी वाश कर लेती हूँ ब्रश करने के जस्ट बात और उसके बासे पर पर नहीं मिलेगा स्किन जब एकदम से सूख जाती है ड्राय हो जाती है फेश वाश किया हलका सा उसको डैब डैब किया और उसके तुरंब बाद आपको स्किन पर मॉस्ट्राइजर लगाना जरूरी ही होता है क्योंकि जब आपके चेहरे में नमी होती है उसी वक्त वो अच्छे से मॉस्ट्राइजर को अब्सॉप करता है आपका जो स्किन है फेस है क्योंकि नहा के भी जबाब आते हो तो तुरंब बाद लोशन बहुत लोग नहीं लगाते हैं आराम से बैठ जाते हैं या अपना काम बाकी गराम निप्टाने के बाद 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 मैं सबसे पहले आकर के अपना गी सब लगा लेते हूं मौश्राजर उसमें कोई भी लापरवाही नहीं सारे काम तो हम समय पे ही करते हैं तो अपने लिए क्यों समय ना दे अपने लिए भी समय देना चाहिए क्योंकि सबसे जादा इंपोर्टेंट आप खुद हो जब आप अपने खुद को इंपोर्टेंस दोंगे तो आपको अपने आप इंपोर्टेंस मिलेगी अब जाकर नमबर लगा है मेरे फेवरेट चीज का जो है बेरी गुडवाली चाय और ठंड के मौसम में बहाँ निकलती हूई गरम गरम चाय सब ही पीना पसंद करते हैं लेकिन वही जो की हूँ मैं उसको शूट नहीं कर पाई सौरी उसके बाद चाय मेरी खतम हो गए और चाय खतम करने के बाद मैं बैच्छिट अगर एफोड करके अब हटा रही हूँ बैच्छिट को अच्छे से लगाँगी ड्राइंग रूम में क्रिशी ही सोता है तो फिर बेड अगर सब्सक्राइब करने से बहुत ज्यादा चमका जाती है बिल्कुल शाइन करने लगता है ब्रेश वाला जो स्टेंड है जिसमें ब्रेशे जगरे रखते है न तो वह भी बहुत गंदा हो गया था मैंने आज उसे भी ड्रोई डाला मैंने सुझा कि दोह दूंगी तो फिर कई दिनों के चुट्टे हो जाती है ये सब तो डेली डेली नहीं करना होता है और ये इतना हैं मजन शायत होता है सब करने से मुझे बहुत खुशी मिलती है अपने घर में पूझा करें सबसे जजदा मुझे घर के अंदर बैठ करके पूझा करें मन्दिर में तो हमनों जाते हैं इतनी अर्बड़ी रहती है भेड़ बाड़ रहती है ऐसे जब कभी शांत हो और भी Genesis हो तब आप जाओ तो अब को अच्छा लगेगा और अब मैं आ चुकी हूँ किचिन में किचिन में मेरा नाश्टा बनेगा खाना बनेगा जो जो चीजे बनानी होंगी वो सारी चीजें होंगी किचिन में और आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी ये था मेरा मॉर्निंग रूटीन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा और अगर पहली बार मेरी चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा खुश रहिए द्वीड बाइ